बच्चम में मेरी माँ को मैंने रेडियो सुनते हुए देखा था वो रेडियो सुनती थी जिस पर हावा महल कारिक्रम आता था उसमें मुझे भी जिग्यासा होती थी कि रेडियो कैसे बच्चता है उसमें कुछ गाने वाले बोलने वाले बेटे रहते क्या तो मेरी माने मुझे को बताया कि ऐसा नहीं है कहीं दूर वो लोग बोलते हैं और हम महा सुनते हैं तब मरे दिमाग में ये आया कि मुझे भी रेडियो में जाना है आगश्मणी में बोलना है और बोलने के बाद मैं ये सूच रहा था कि मेरी माँ मेरी आवास सुने उसमें हमावल और बिनाका की इतमाला की प्रोग्राम मुझे बहुत पतंता मेरी माँ गुजर गी लेकिन मेरा सपना मेरे दिल में जिन्दा था कि मुझे आगश्मणी पर जाकर बोलना है जैसा कहा था था कि आप सोचते हैं तो प्रकरती भी आपके साथ में यो काम करना शूरू कर देती जिसको आप चाहते हो मैं अपने लक्ष के पीछे रहा और मुझे ऐसा लगा कि मुझे हर दम यही सुचना कि मेरी आवास अच्छी हो और मैं आगाश्मणी पर प्रोग्राम दूँ और शूता मुझे सुने मैं जहां आपिस में काम करता था उस आपिस की खटी किड़की से आगाश्मणी का बोर्ड और गेट दिकाई देता था तो मैं कहता था कि लोगों को बलता था कि मैं एक दिन यहां पर जाओंगा और बनूँगा तो लोग हस्ते थें हैं तब मजे पच्चा चला कि लोग जब हस्ते हैं तो आपका देश उच्छा हुता है उच्छा उदेश है तो लोग हस्ते हैं लोग मिलते थें और मैं आगाश्मणी के आडिशन देने पोछा तो मुझे फैल कर दिया गया बड़ा अधास हो गया क्या हुआ हुआ है मिरी आवास कराव गे और मेरे उच्छारण में कोई गलती हो क्या है तो मैं अधिकारी से मुलने पोछा कि क्या बहत आए क्या बात हो गई कि मेरे को फैल कर दिया तो उन्होंने का कि आपको उर्दू बोलना नहीं आता है मैंने का ये को इसे बोलते हैं तो उन्होंने का कि आप गम नहीं बोलते हैं आप गम बलते हैं जिंगगी मिली नहीं बोलते हैं आप जिन्दगी नहीं बोलत पाते हैं मैंने का ठीक है मैं गया और मैंने तीन सो रुपे की एक किताब खरी दी अर्दू की और मैंने अर्दू सेका नुक्ता कहां लगता है ये सब मैंने सीखने के बाद फिर आडिशन दे जा आडिशन देने के बाद आडिशन देने जब मैं पहुचा तो मुझे सिर्ट एक लाइन पढ़ाई और का आप जा सकते हो मैं फिर नराश हो गया कि मुझे लगता कि अभी में मेरे को फेल कर दिया रिजल्ट आया तो मैं फास मैं खुश हुआ और उस वेक्ति के पास गया जिसने अडिशन लेया था मैंने का कि मुझे सिर्फ एक लाइन पढ़ाई और आपने का चल जाओ ऐसा क्यों जबकि सारे लोगों को फुरे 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 पढ़ाय गया तो उन्हेंने का कि जब चावल पक जाते हैं तो एक दाना देखा दियाता है और वो दाना हमने दिख लियाता आप परिपेट के और अच्छा आपने किया उसके बाद मेरा आवास का सपर शुरू हुआ मैंने कई डिकॉर्डिंग्स की प्रसारन के आगाश्मनी के तमाम रिक्रम किये शाक्षी प्रग्राम मेंने किये एड फिल्में सब किया तो जैसा कहा था था ना कि उच्छाई पर आदियु जाके नीचे आ जाता है वैसे मेरे दिनी में हुआ एक दिन अचानक मुझे ब्रेन स्टोक हो गया और होने के बाद मेरा हाथ और मेरा मुँ बोलने लाइक नहीं रहा है मेरी आवाज ही नहीं देम लेकरी थे ओओ ऐसा लेकिन मेरे दिमाग में सब कुछ करा उचारन कैसा हुए कैसा क्या आग बोलना है सब रिकार्ड देता है लेकिन मैं बोलने में सक्षम नहीं होता है मेरे को मेडिकल जल्दी नहीं हो बोला और मैं सिर्फ असपारलमा चार गंटे बाद पोचा मेरा हाथ कराब हो जाता है और मेरी आवाज निकलना बंद हो गी थी हुस्पिटल में मैं लेठा हुआ था मेरा साधन सिर्फ मोबाइल था तो मैंने उसमें एक वीडियो देखा वो वीडियो ऐसा था कि एक तीन्त भाईया गाड़ी थी जिसमें एक जुड़े हुए दो लोक थे बच्चे एकामू अधर एकामू इधर और वो गाड़ी चला रहे थे और पेट्रोल बराने आये थे और वो आवस में बात कर रहे थे तो उन्होंने पेट्रोल बराया और निकल गए मैंने उस वीडियो के अन्शुक को देखा और सोचा कि ये लोग ऐसे जी सकते हैं ऐसा कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकता है उस समय मेरे दिमाग में यही आया कि मेरे को मुझे आवास को फिर से जन्दा करना है बोलना है वो हैं मैं करने लगया प्रैक्टिस करने लगया दीरे दीरे में रिरिकॉर्डिंग करी और लक्ष में पीछे रहा था मैंने पा लिया लक्ष को आप कभी भी ऐसा नहीं की छोड़ देना आप उसके पीछे रहो अगर आप गासलेट की लाइन में लोगोगे तो आपको गासलेट मिलेगा अगर आप शकर की लाइन में लोगोगे तो आपको शकर मिलेगी मैं आडियो के लाइन में आया तो मुझे आडियो मिला लोगों को बात करने का मुझा मिला और आज मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ मैंने अपनी आवास पर शुरू से काम करना शुरू किया और डिकार्डिंग की और आज मैं थोड़ा बत तकलिब में बोलता हूँ लेकिन बोल लाता हूँ और आपको मेरी बात समझ में आ गए होगी एक बात और मैं कहने चाहता हूँ कि हर आदमी को इश्वर ने खुदा ने एक कौलिटी जरूर दी होती है चाहे इंसान के रूप में चाहे अपने गुणों के रूप में उस कौलिटी को आपको पहेशानना है और उसकी इज़त करना है और उसको सवारना है यह आप ध्यान रखें क्योंकि चार मेने पहले, एटे काने के चार मेने पहले, मुझे लगता था कि मेरी आवाज अच्छी नहीं आ रही है, लगा, यार, कब तक में बेलों की प्रभाकर मुरे का नमस्कार, मैं बोर हो गया था, मैंने कहा कि मज़ा नहीं आ रहा है, अपनी आवाज नहीं अच्छी लगा कि खुदा ने उश्र में कहा कि आपको जो मैंने उपवार देया है, उसकी किमत आप लगानी पार हो, इसलिए मैं उसको आप वाफस लगने की कोशी करके आपको बताता हूं कि आप क्या है, या आपकी आवाज क्या है, उसने मेरी थोड़ी सी आवाज खराब की, आज मैं अपनी पुरानी आवाज सुनता हूँ तो मुझे लगता कि वाकी ठीक था इसलिए आपको खुदाने बगवाने जो भी दिया है उसकी कद्र करो और अपने लक्ष के पीछे रो लक्ष को नहीं चुड़ना है एक बार गतम बुद्ध के साथ तीन-चार शिश जा रहे थे गाउं से गजर थे उन्हें ने देखा कि एक-एक गड़े है और वो जा रहे है तो एक शिश ने कहा कि गरुजी ये गड़े क्या है क्या किया है यहाँ पर तो उन्हें ने कहा कि ये गड़े नी है किसी ने पानी निकालने की कूश की लेकिन उसने क्या किया है अगले अलग जगे एक जगे गड़ा कोदा का पानी निकला दूसरे तूसरे चोहते उसा कुटा है लेकिन अगर वो एक ही जगे गड़ा कोद कर पानी निकालने लगता है तो पानी निकल जाता है झाल